नमस्ते दोस्तों, आप लोगों को Rashmi ki rasoi में स्वागत है। आज हम बनाएँगे Sahjan ki sabji। ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। ये सब्ज़ी आप चावल रोटी किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर सहजन लिया है, जिसे हम दो दो इंच के टुकड़ों में काट लिए हैं। टमाटर, दो प्याज, आलू, कुछ लहसुन की कलियाँ ली है। अब इसे हम एक मिक्सर जार में लहसुन की कलियाँ, हरी मिर्च, दो चम्मच सरसों के दाने और सात से आठ काली मिर्च, थोड़ा सा पानी डालकर हम पीस लेंगे। अब गैस पर कढ़ाई रखकर हमने तेल गरम कर लिया है। अब हमने सहजन काट कर रखे थे, उसे हम फ्राई कर लेंगे। तो आलू को भी इसमें डाल देंगे, साथ में ही फ्राई कर लेंगे। आप इसमें उबला हुआ आलू भी डाल सकते हैं, उससे भी सब्ज़ी अच्छी लगती है। सहजन आलू को थोड़ा सा कलर चेंज होने तक भून लेंगे। देखिए सहजन आलू भून गया है और इसका कलर भी चेंज हो गया है। इसे हम कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे। अब इसी बचे तेल में हम डालेंगे सरसों के दाने और इसे हम थोड़ा चटकने देंगे। अब इसमें प्याज डाल देंगे। जो दो मीडियम साइज़ के प्याज थे उसे हम इस तरह से बारीक काट लिए हैं, इसे हम डाल देंगे। प्याज को हमें लाल होने तक पकाना है। अब प्याज का कलर चेंज हो गया है, प्याज अच्छे से भून गया है। अब हम इसमें मसाला वाला पेस्ट डाल देंगे और साथ में ही आधा चम्मच हल्दी पाउडर और इसमें कटे हुए टमाटर को डालेंगे और टमाटर और मसालों को अच्छी तरह से भून लेंगे। ये देखिए मसाला अच्छे से पक गया है और टमाटर भी सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसमें जो तल के आलू और सहजन रखे थे उसे डाल देंगे। सहजन हमें ज़रूर खाना चाहिए, बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। जिसे ब्लड प्रेशर की दिक्कत होती है उसे ज़रूर लेनी चाहिए। ये ब्लड प्रेशर को कंट्रोल रखता है। आधा चम्मच नमक और आधा चम्मच गरम मसाला का पाउडर डाल देंगे।
इसकी जड़, फल, फूल, पत्तियों में बहुत ही पोषक तत्व तो पाए जाते हैं। इसे आप अपने खान पान में ज़रूर शामिल करें। देखिए हमारे सहजन के साथ में मसाले बहुत अच्छे से भून गए हैं। देखिए मसाला बहुत अच्छे से तेल भी छोड़ दिया है। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। ये सब्ज़ी ग्रेवी वाली बहुत अच्छी लगती है। पानी ऐड करने के बाद इसे हम थोड़ा चला लेंगे और गैस का फ्लेम लो करके आठ से दस मिनट तक इसे पकाएँगे ताकि जो सहजन आलू हैं वे अच्छे से पक जाएँ। तो इसे हम ढक देंगे और आठ से दस मिनट के बाद चेक करेंगे। तो आठ मिनट हो गए हैं। तो सब्ज़ी अच्छे से पक गया है। तो यहाँ पर आलू और सहजन की मज़ेदार सब्ज़ी बनकर रेडी है। आप इसे चावल, रोटी किसी के साथ भी खा सकते हैं।